राधे राधे दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Winterspecial फ्रेश हरे मटर का चीला। आप इसे सुबह का नाश्ता या शाम की चाय के साथ सर्व कर सकते हैं। ये खाने में जितना टेस्टी लगता है, इसे बनाना उतना ही आसान है। तो चलिए मेरे साथ आज हम और आप मिलकर बनाते हैं बहुत ही टेस्टी और हेल्दी हरे मटर का चीला। तो चीला बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है फ्रेश हरा मटर। मटर को साफ करके अच्छे से धो लीजिए। साथ में मैंने यहाँ पर लिया है चावल। चावल को मैंने तीन से चार घंटा पहले पानी में भिगोकर छोड़ दिया है। यहाँ पर आप कोई भी चावल यूज कर सकते हैं। अभी मिक्सर जार में चावल को डाल दीजिए। साथ में डाल दीजिए दस से बारह कली लहसुन के, एक से डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा, दस से बारह काली मिर्च के दाने, एक छोटा चम्मच भर के साबुत जीरा। साथ में डाल दीजिए थोड़ा सा पानी और इसे बारीक बिल्कुल पीस लीजिए। बिल्कुल इसी तरह से हमें इसे पीस लेना है। अभी इसे साइड में रख दीजिए और एक बड़ा सा बर्तन इस तरह से ले लीजिए। अभी इसमें डाल दीजिए मटर और एक बड़ा सा आलू मैंने कच्चा यहाँ पर लिया है, जिसे छील कर कद्दूकस करके अच्छे से धो लिया है। अभी इसे भी डाल दीजिए। अभी हमें इसमें डालना है प्याज, हरी मिर्च और धनिया। प्याज मैंने दो यहाँ पर लिया है, हरी मिर्च तीन और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। प्याज और हरी मिर्च को भी बारीक कट कर लीजिए। अगर आप प्याज और लहसुन नहीं खाते हैं तो इसे स्किप कर दीजिए। अभी इसमें डालना है आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच तीखा वाला लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक छोटा चम्मच यहाँ पे भर के चाट मसाला, हींग आधा छोटा चम्मच, नमक स्वाद अनुसार। अभी जो हमने चावल का घोल बनाकर रखा था उसे भी इसके अंदर डाल देना है। साथ में डालना है दो बड़ा चम्मच भर के यहाँ पे बेसन। मिक्सर जार में थोड़ा सा पानी डालकर उसे भी इसमें डाल देंगे। अभी सारी चीज़ों को यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर दीजिए। जब लगे आपको कि इसमें पानी और ऐड होगा तो हमें थोड़ा-थोड़ा करके इसमें पानी ऐड करना है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा पानी और ऐड किया है और इन सभी चीज़ों को मिक्स करके एक बार नमक यहाँ पे आप ज़रूर चेक कर लीजिए। अगर नमक कम लगे तो थोड़ा सा नमक यहाँ पे ऐड कर दीजिए। अभी इसे 10 से 15 मिनट के लिए हमें ढककर छोड़ देना है। अभी 15 मिनट हो गया है। अब मैं इसमें डालूंगी आधा छोटा चम्मच इनो।
और एक चम्मच साथ में डाल देंगे पानी। अभी इन सभी चीज़ों को यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेना है। कढ़ाई भी मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है। तो चलिए अभी फटाफट चीला बनाते हैं। तो कढ़ाई में डाल दीजिए थोड़ा सा तेल। जो भी तेल आप खाते हैं यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। और एक डब्बू भर के मैंने यहाँ पर डाल दिया चीला का घोल। अभी इसे इस तरह से फैला दीजिए। आप इसे पैन में भी बना सकते हैं। अभी गैस का फ्लेम यहाँ पे लो टू मीडियम रखना है। अभी इसे कवर करके हमें गोल्डन कलर आने तक सेक लेना है। और बीच बीच में हम इसे चेक भी कर लेंगे। जब ये अंदर से गोल्डन कलर हो जाए तब इसे हमें पलट देना है। और अगर आज की रेसिपी अच्छा लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। अभी इसे हमें फिर से ढक देना है। आज मैंने जो चीला में चावल पीस कर डाला है, उसके जगह पे आप चावल का आटा भी डाल सकते हैं, लेकिन पीस कर डालने से ये बहुत ही क्रिस्पी बनता है। अभी हम इसे बाहर निकाल लेंगे। इसी तरह से सारे चीले को बनाकर रेडी कर लीजिए और अपने मनपसंद चटनी के साथ इसे सर्व करिए। तो एलो जी, हमारा यहाँ पे फ्रेश हरे मटर का चीला बनकर बिल्कुल रेडी हो गया है। यकीन मानिए, ये बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी बना है। अगर बच्चों के लिए बनाते हैं तो मिर्च वगैरह का यूज़ बिल्कुल ना करें। तो बस इस तरह से बनाइए और कैसा बना है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अगर आज की रेसिपी अच्छा लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.